हेलो एबरीवन एक बार फिर से मैं राहुल गौतम आपका स्वागत करता हूँ मैगनिट विंस हिंदी मीडियम चैनल पर जहां पर आपको मिलती है निसुल सिख्छा इसी संकला में आज मैं आप लोगे लेका आया हूँ एनसी आटी बुक के चैपटर नमर वन के निवरिकल कॉष्चन्स आज हम देखेंगे को कैसे सॉल्व किया जाता है तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो numerical questions हैं और यह numerical questions जो है वो हमारे questions है marginal opportunity cost पे हैं ठीक है तो marginal opportunity cost क्या होती है सीमान्थ अफसर लागत तो सबसे पहले हमें उसका formula मालूम होना चाहिए जैसे तो वीडियो में आपको पहले भी बता या है लेकिन एक बार फिर से हम सबसे पहले formula लखेंगे तो हम इसको बोलते हैं marginal opportunity cost मतलब कि सीमान्थ अफसर लागत इसका formula होता है unit sacrificed upon unit gain यह इसका formula होता है unit sacrifice upon unit gain ठीक है तो अब हम पढ़ेंगे प्रसन को प्रसन हमसे क्या पूछ रहा है निमनांकित तालिका से सीमान्थ अफसर लागत को ज़्याद की जी है अब देखो सीमान्थ अफसर लागत इसी को मैं क्या बोल रहा हूं M O C सीमान्थ मतलब होता है marginal अपसर मतलब होता है, opportunity लागत मतलब होता है, cost, तो इसलिए बन जाता है, marginal opportunity cost बन जाता है, तो मेरे यहाँ, मेरे पास दो product given है, product x kg में है, और product y kg में है, तो पहले प्रशन को समझते हैं, बोल रहे हैं कि सर पहला जो हमारे पास option है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, 100 kg of x बना रहे ह जो है, वो 0 बन रहा है, दूसरे option में, मैं इसको ना सुवधा की दिरस्ट्री से, इसको ना a combination दे देता हूं, और इसको ना b दे देता हूं, और इसको c option दे देता हूं, इसको d option दे देता हूं, और इसको e और इसी प्रकार इसको f option number दे देता हूं, तो मेरे पास ये a से ल और पच्छितर देखने में क्या समझ में आ रहा कि सर एक्स का पॉड़क्षन कम करते जा रहा है बाय का पॉड़क्षन हम बढ़ाते जा रहे हैं फिर यहां पे 10 और 85 और यहां पे 0 हो जाता है और यहां पे 87 हो जाता है तो अब हमें पता क्या करना है Marginal Opportunity Cost कि मैंने बाय का पॉड़क्षन बढ़ाया तो एक्स को कितना सेक्रिफाइस करना पड़ा तो यह फॉर्मॉला लगा लेंगे तो फस्ट केस में यहां पे मेरा MOC आजाएगा यहां पे लिख दूँ हमें MOC ठीक है अब देखो फस्ट केस में क्या है कुछ नहीं आएगा सर क्योंकि फस्ट केस में हमारे पास उसके पहले कुछ नहीं है सेकंड केस की बात करता हूं मैं यूनिट सेक्रिफाइस कितना सेक्रिफाइस किया 100 माइनेस 90 10 उनिट्स मैंने सेक्रिफाइस किया तो गेन 25 उनिट ओफ बाय तो क्या बन जाएगा यहाँ पर मेरा margin opportunity cost 10x अपोन x से इसक्रिफाइज किया ने मैंने येस x को सेक्रिफाइज किया अपोन 25y 25y को गेन करने के लिए मैंने कितना unit sacrifice किया 10x तो मेरा बन गया यह margin opportunity cost इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर कितना sacrifice किया option c पर जैसे होंगा 90 से 70 कर दिया तो 20x मैंने यहाँ पर sacrifice किया to gain 25 से 50 चला गया मैं यहाँ पर to 25 by 25 by मैंने यहाँ पर gain किया और sacrifice कितना किया मैंने 20x उसके बाद देखता हूं मैं 70 से 40 70 minus 40 is 30x 30x इन्होंट को sacrifice किया to gain 75 minus 50 है ना डीम से c को minus किया 75 minus 50 तो आ जाएगा मेरे पास 25 by 25 आ जाएगा मेरे पास ठीक है इसको ऐसे कर लेंगे हम जिससे कि आपको clarity रहे ठीक है चालो अब इदर देखता हूं मैं 40 से 10 तो मतलव हो गया मेरा यह 30x और कितना गेंग यहाँ पर मैंने 85 minus 75 10y कितना हो गया 10y ठीक है अब लास्ट आप्शन की तरफ बढ़ेंगे 10 minus 0 10x sacrifice किया मैंने तो गें 85 अधर 87 minus 85 2y यह क्या गया मेरा marginal opportunity cost तो अब मैं इसको न एक एक यूनिट के लिए भी देख सकता हूं तो मुझे सिर्फ और सिर्फ 10 unit x की sacrifice करने पड़ी लेकिन जैसे ही मैंने अंगली 25 यूनिट बनाई तो मुझे कितनी x की unit sacrifice करने पड़ी 20 मतलब मेरी यहां पर यूनिट की लागत जो है cost जो है वो बढ़ रही है ज्यादा sacrifice करना पड़ रहा है मुझे फिर जैसे ही मैंने अंगला 25 बनाया बाए का तो मुझे 30 unit जो है वह x की sacrifice करने पड़ी मतलब अब मेरा option और costly हो गया उसके बाद जब मैंने 10 मतलब यहां पर 30 x sacrifice करके 25 बना पा रहा था यहां पर 30 x sacrifice के तो कितना बना पा रहा हूं 10 मतलब मेरा और costly option हो गया उसके बाद 10 x unit sacrifice करके बाद भी मैं 2 additional drop by बना पाया तो हम अब इसको selection का बैसे हमसे पूछा नहीं है लेकिन पूछा जाता तो ना ही हम a option select करेंगे ना ही हम f option select करेंगे क्यों दोनों costly है हम b c b या e मैंसे कोई भी option select कर सकते हैं जिससे कि दोनों ही commodity को produce किया जा सके तो यह मेरा marginal opportunity cost हो गया उन्होंने सीमांद अफसर लागत मु अंगला प्रस्न है मेरे पास नीचे दिये हुए समंकों से x बस्तू की सीमांद अफसर लागत ग्याद कीचिए किसकी पूछ रहा है वो x बस्तू की सीमांद अफसर लागत पूछ रहा है मुझसे कि x को produce करने के लिए by को कितना sacrifice करना पढ़ रहा है ठीक है x को मुझे produce करने के लिए कितना by sacrifice करना पढ़ रहा है तो मैं फिर से वही वाला फॉर्मूला हम यूज करेंगे क्योंकि सीमांद अफसर लागत है marginal opportunity cost जिसका formula होता है हम यहां फॉर्मूला लिखेंगे unit sacrifice unit sacrificed upon unit gained ठीक है तो यही वाला हम फॉर्मूला यहां पर फिर से यूज करेंगे तो लिख लेते हैं यहां पर marginal opportunity cost फॉर्मूला मैंने उपर लिख दिया है तो first option में तो कुछ आएगा नहीं क्योंकि यहां पर कुछ sacrifice और कुछ gain नहीं है अब इदर मैंने क्या sacrifice किया y की 15 मैं से 14 by अभी मैंने एक कम कर दिया तो मैं unit sacrifice one by sacrifice to gain one unit of x तो one y upon one x हो गया मेरा first option second case में 14 से कितना चला गया हमें 12 मतलब मैंने कितना unit sacrifice किया two unit of y is sacrificed to gain one addition unit of two minus one x तो two y upon x हो गया second option मेरा third option में क्या किया है मैंने 12 से 9 मतलब मैंने कितना sacrifice किया three unit sacrifice किया ठीक है और कितना gain किया one x one x मैंने gain किया फिर इदर कितना मैंने sacrifice किया nine minus five तो मैंने four unit of y sacrificed to gain one unit of x और दर five minus zero is five y upon five minus four is one x तो मेरी marginal opportunity cost आ गई x की तो क्या लिख सकता हूं मैं इसको कि सर यहाँ पे मेरी one यहाँ पे two यहाँ पे three यहाँ पे four और यहाँ पे five यह मेरी क्या है marginal opportunity cost to produce commodity x और यह किसको sacrifice किया मैंने y को sacrifice किया है बात समझ में आई clear एकदम question unit sacrifice upon gain करते जाना है तो मेरी marginal opportunity cost जो है वो निकल के आचाती है चलिए बढ़ेंगे हम अंगले प्रस्नी की तरफ अंगले प्रस्नी मुझस से पूचता है निम्नांकित सूचना से सीमांत अफसरलागत ज्याद कीजिए सीमांत अफसरलागत अगेन marginal opportunity cost formula मालूम है unit sacrifice upon unit gain होता है ठीक है जी चलिए तो x x को sacrifice कर रहे हैं हाँ पे हम x कम हो रहा है और by बढ़ रहा है तो first option में तो हमारे परस कुछ आता नहीं है second option में क्या जाएगा unit x की sacrifice किया तो 10 x upon कितना मेरा बढ़ा unit 4y 10 x upon 10 x upon 4y ठीक है तो यह मेरा हो गया marginal opportunity cost of commodity by ठीक है और इसको मैं जब solve करूँगा तो भी मतलब solution भी आ सकता है two point कितना हो जाएगा five x मतलब एक unit by की gain करने के लिए मुझे कितना sacrifice करना पड़ता है two point five x डाई unit जो है x की मुझे sacrifice करने पड़ती है टो पेडिगोस one more unit of commodity by ठीक है चालिए तो margin opportunity cost के अभी तक तीन questions हो चुके है अंगला question भी मेरे पास क्या है सीमान दफसर लागत मतलब marginal opportunity cost का ही है ठीक है तो इसमें हमने unit वाइस भी निकाल लेंगे कि एक unit को gain करने के लिए कितनी unit जो है वो हमें sacrifice करने पर रहे वो भी निकाल लेंगे बद यूनिट में भी हम इसको calculate कर लेंगे ठीक है तो formula गेन हमें मालूम है unit sacrifice unit sacrificed upon unit gain formula लगेगा तो first option में हमारे पास कुछ नहीं आता है second option में देखते हैं हमारे पास क्या मैंने gain किया है commodity a gain किया है commodity b जो मैंने sacrifice किया है तो sacrifice कितना किया है 200-180 I have sacrifice 20 commodity 20 units of b to gain 10 units of a अब इसका पर यूनिट में निकाल हूँगा तो क्या हो जाएगा कि सर मैं two unit जो है b की sacrifice करता हूं to gain one unit of a to gain one unit of a यह मेरा individual हो गया दो यूनिट सेक्रिफाइस कर रहा हूं इस option में second option पर आता हूं मैं 180 से 140 मतलब मैंने 40 unit of b sacrifice किया to gain 20-10 10 units of a मतलब यहां पर क्या हो गया 4b 4b raise to 1a मतलब कि 4 unit मुझे sacrifice करना पड़ रहा है to gain one unit मतलब costly होते जा रहा है अब 140 minus 80 कीजिए तो 60 हो जाएगा यह 60 unit of b is sacrifice to gain 10 units of a तो यहां पर मेरा बन जाएगा 6v raise to 1a ठीक है लास्ट ऑप्सन देखते हैं 80-0 मतलब 80 units of v is sacrifice 40-30 to gain the 10 units of a तो यहां पर बन जाएगा मेरा 8v raise to 1a मैं बोल सकता हूं कि यहां पर मैंने जो b की 2 unit sacrifice किया यहां पर चार unit sacrifice के यहां 6 unit और यहां पर 8 unit sacrifice के to gain additional 1 unit of a तो यहां पर मेरा कॉस्ट जो है माजनर पहुचरी कॉस्ट जो है बढ़ते हुए दिख रहा है मुझे इधर जाने में फाइदा नहीं दिख रहा है ठीक है तो यह था इस question का solution ठीक है अगर आपको कोई दिक्कत जा रही है तो comment section करके जरूर बताईए अब बढ़ेंगे हम अंगले प्रस्ण की तरफ प्रस्ण करमांग 5 है मुझसे पूच रहा है निमनांकित से उत्पादन संभावना वक्र के आकार पर टिपनी कीजिए मुझसे पूच रहा है कि इस table को अगर आप production possibility कर्म डालेंगे तो उसका shape कैसा सब्सक्राइगा उसके आकार के बारे में मुझे बताईए तो बहुत आसान है हम इसका क्या करते हैं बना ही लेते हुँआ उत्पादन संभावना वक्र बनने के लिए मुझे क्या लेना पड़ेगा x-axis और y-axis, ठीक है जी, और x-axis पे मैं x commodity रख लेता हूँ, और यहाँ पे मैं y commodity रख लेता हूँ, तो x commodity मुझे जाना है 0 से 4 तक, और यहाँ जाना है मुझे 10 तक, ठीक है, तो 0 हो गया, x का क्या रखूंगा, मैं 1, यहाँ पे मैं 2, और यहाँ पे 3, और यहाँ पे 4, और यह 2, 4, 6, 8, और 10, यह मैंने रख लिए बाएगा, फिर्स्ट आप्शन पर क्या बनाना है, 0x बनाना है, 10y बनाना है, मतलब मेरा बिंदू है, इधर आएगा, सेकिन्ड आप्शन पर मुझे 1 बनाना है, x और 9 बनाना है, y, तो मेरा बिंदू इधर आजाएगा, फिर मुझे तीसरे आप्शन पर क्या बनाना है, 7y बनाना है और 2x बनाना है, तो 7y और 2x इधर आगया, फिर 3 और 4 बनाना है, मतलब 3 और यह 4 इधर आगया मेरा आप्शन, फिर बनाना है 4 और 0, तो 4 और 0 यह आगया, तो ये बन गया मेरा क्या? उत्पाधन संभावना वक्र तो downward spot to है यह और यह क्या है? नदतर है किसे? मूल बिंदू से ठीक है? तो आसान प्रस्वन था ये तो हमें क्या करना था? सिर्फ उत्पाधन संभावना वक्र बनाना था और उसके save के बारे में हमें comment करना था अच्छा है, साथ में एक comment डिवी कर सकते हैं हमारे पास option कितने हैं, जैसे कि इसको हम option number यह दे देते हैं, यहाँ पर एक option था, वो option number B हो गया और यह option number C हो गया और यह option number D, और यह option number E हो गया, हमारे पास इतने सारे options available हैं, combinations available हैं, जिनको हम economy में produce कर सकते हैं, यह हमें उत्पादन संभावना वक्र समझा रहा है बाट ठीक है जी, चलिए, तो बढ़ेंगे हम आज के अंत्म प्रस्न की तरफ क्या पूस्ता हम से अंत्म प्रस्न आज का निम्नांकित तालिका के आधार पर उत्पादन संभावना वक्र पर कारण सहित प्रिकीजिए, अब बोल रहा है कि सर पहले तो आपको क्या बनाना पड़ेगा, उत्पादन संभावना वक्र बनाना पड़ेगा, और वह ऐसा क्यों है X और commodity Y मैंने हाँ पर ले लिया और यहाँ मुझे 1, 2, 4 जाना है और यहाँ पर मुझे 16 तक जाना है ठीक है? कोई बात नहीं तो 0, 1, 2, 3, 4 और 5 इधर भी बना लेता हूँ 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ ले लेता हूँ 4, 8, 12, 16, 20 इधर ले लेता हूँ 1, 2, 3, 4 और 5 अब ऐसा क्यों लिया मैं आप समझें होंगे कि सर यहाँ 1, 2, 4 के लिटम्स तो है X, XS पर मैं 1, 2, 4 ले लिया और यहाँ common gap रखने के लिए क्योंको 16 तक पहुँचना था मैंने 4, 4 का gap यहाँ पर ले लिया ठीक है, तो मेरा यह बन गया plotting हो गई अब जरा मैं इस पर बिंदू मना लेता हूँ तो पहला बिंदू कहाँ पर आएगा 16Y, 0, X तो मतला पहला बिंदू मेरा इधर आ गया ठीक है, इस line पर आएगा दूसरा 12 पर 1, यह 12 हो गया और यह 1 हो गया, तो यह पहला जाएगा बिंदू फिर मेरा 8 पर 2 तो यह 8 हो गया और यह बच्चे 2 हो गया 3 पर 4 यह हो गया, 3 मतला यह हो गया 4 और यह हो गया 3 और यह हो गया 4 पर 0 यह बन गया मेरा उत्पाधन संभावना वाकर अगेन मैं इसको option A option V option C option D option E दे दूँगा यह तो बनके तयार हो गए मेरा क्या उत्पादन संभावना वक्र है कि अब पूश्चन क्या पूच रहा है बक्र पर कारण सही टिपड़ी कीजिए करते हैं पहला option हमें क्या बता रहा है कि सर कमोडिटी बाय जो है वो 16 बन सकती है और कमोडिटी एक्स जो है वो जीरो बनेगी ऐसा क्यों बनेगा तर क्योंकि प्रडक्शन जो हमारे संसाधन है वो सभी के सभी संसाधन हमने production मतलब product B में लगा के रखें product X के हमने संसाधनों को नहीं दिया है लेकिन जैसे ही सर हम point number B पे आएंगे तो हमने क्या किया production जो by product में संसाधन लगे हुए थे उनको हमने sacrifice उसको production sacrifice किया वहाँ से संसाधनशिफ्ट किये किस पे संसाधन शिफ्ट किये हमने X पे तो हमारा production जो है वह इस प्रकार हो जाता है और यहाँ पे एक चीज़ और देखने को मिलेगी सर हमने चार unit जो है वो वाई की sacrifice किया to gain one unit of X बात समझ में आ रही है जैसे ही से हम option number C की तरफ बढ़ेंगे क्योंकि option number C में हमने क्या किया अपने संसादनों को X के production में लगाया और X के production में जैसे ही मैंने लगाया तो मेरा फिर से क्या हो गया यहां पर buy का production 8 हो गया और यहां पर production मेरा 2 हो गया यहां भी मेरी marginal opportunity cost यहां भी मैंने क्या किया चार वाय एक सेक्रिफाइस के टू गेंड वन एक्स मतलब मेरा क्या यहां पर marginal opportunity cost constant है यह बहुत बड़ी बात है जनरली marginal opportunity cost बढ़ती है लेकिन यहां पर मुझे क्या दिख रहा है अभी तक मेरी marginal opportunity cost constant है जैसे ही मैं option number deep की तरफ जाता हूँ sir तो मैं 4 by produce करूँगा और 3x produce करूँगा और यहां भी मेरी marginal opportunity cost 4y equals to 4y is to 1x आया calculate कैसे कर रहा है 8-4 तो 4 आया और 3-2 तो 1 आया तो unit sacrifice upon unit गिनिस का formula होता है तो क्योंकि मैंने अपने संसाधनों को shift कर दिया किस पर? x के production पर x के production पर मैंने जैसे ही संसाधनों को shift किया तो मेरे x का production तो बढ़ा गया लेकिन बाय का production कम हो गया और option number e हमें बताता कि सारे से sources जो हैं संसाधन जो है वो मैंने किस के production में लगा दिया x के production में तो total मैं 4 x produce कर रहा हूँ और मेरी margin opportunity cost margin opportunity cost क्या है मेरी margin opportunity cost मेरी अभी भी 4y raise to 1x सबसे बड़ी बात यहाँ पर मुझे इस question में देखने हूँ क्या मिली कि मेरी margin opportunity cost constant थी इस question में मतलब कि जो मेरे संसाधन थे वो पूलता ही हस्तांतरद होने वाले थे मतलब वो x में भी उसी efficiency के साथ काम कर रहे है जिस efficiency के साथ वो by के साथ काम कर रहे थे इसलिए मेरी margin opportunity cost क्या है constant है यह हमारा diagram बन गया और यह आपके होस पे टिपड़ी हो गई मतलब आपने comment कर दिया उसके बारे में यह प्रस्ण हमसे पूछ रहा था और हमने इसका जवाब दिया मैं एक बार फिर से आपसे बोलना चाहता हूँ कि आपने सभी question की practice अपनी copy में जरूर कीजेगा और फिर भी कोई doubt जाएगा तो comment section में करके बताएंगे आपको कहां पे दिक्कत गई समझने में तो मैं उसके लिए आपके लिए live session लेके आ जाओंगा जहां पे हम questions को और solve कर सकते हैं और अगर आपको questions solve करने दिक्कत हो रही है तो आप मेरे playlist में जाके सारे वीडियो को एक बार इस chapter के वीडियो को देख लिजेगा तो आपको इन answers को समझने में आसानी होगी बाट ठीक है जी चलिए आप जैसा की जानते हैं magnet brains आपको निस्सुल्क सिक्षा उपलब्द कराता है हमारे पास कच्छा 6 से लगा के कच्छा 12 वी तक के सभी विसेक के वीडियो आपके लिए निस्सुल्क उपलब्द होते हैं और हमारे टॉप कोर्सेस में देखेंगे आप हम CVSC, English Medium और Hindi Medium दोनों में ही वीडियो उपलब्द होते हैं हम Central Board के साथ साथ State Board को भी करते हैं जैसे UP Board, Bihar Board, MP Board State Board को भी हम फोकस करते हैं उसके लिए भी हमारे पास विसेवार विडियो उपलब्द होते हैं इसके लाबा जो हमारे टॉप कोर्सेस हैं वो इस्पोकन इंग्लिस है, CUT है, NTSC है ओलंपियाड है ये विडियो भी निस्सुल्क आप हमारे YouTube चैनल पर देख सकते हैं तो बने रहिएगा Magnet Virens Hindi Medium के साथ देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद